जय हिंद दोस्तों, मां भारती के चरणों में मेरा कोटि कोटि प्रणाम। आप सबको 15 अगस्त की ढेरों शुभकामनाएं। Wish you all a very happy Independence Day. 13 अगस्त से लेकर के 15 अगस्त तक हर घर तिरंगा अभियान भारत सरकार चला रही है। हम आज़ादी का पर्व सेलिब्रेट करने जा रहे हैं। उस खुमार में हैं हम जब हमको और हमारे देश को आज़ादी मिली थी। लेकिन एक बात यहाँ पर, एक प्रश्न ये है जो मैं आप सबसे पूछना चाहता हूं कि क्या वाकई में हम आज़ाद हैं? क्या वाकई में हमको नैतिक आधार है, नैतिक अधिकार है कि हम इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेट करें, आज़ादी का दिन सेलिब्रेट करें? ये प्रश्न मैं इसलिए आपसे पूछ रहा हूं क्योंकि जो घटनाएं इधर हफ्ते भर में देखने को मिली हैं उससे लगता नहीं है कि हम वाकई में आज़ाद हैं। क्योंकि आज भी कहीं ना कहीं हमारे समाज में एक बहुत बड़ी एक समस्या है जिसके हम गुलाम हैं, और वो समस्या है रेप, बलात्कार। एक बहुत जघन्य अपराध कह लीजिए या आप एक बहुत घिनौना अपराध है जिससे आज भी हमारा समाज जो है वो जकड़ा हुआ है, गुलाम है। इधर 3-4 दिनों से, 10 दिनों से ऐसी कई घटनाएं सामने आई, अक्सर आप टीवी में भी देख रहे होंगे। इधर जो सबसे एक इंपॉर्टेंट इवेंट निकल के आया, जो घटना चर्चा में है, वो किस तरीके से एक ब्रूटल जो है रेप हुआ और मर्डर हुआ है Kolkata में एक डॉक्टर का। लेडी डॉक्टर को भी नहीं छोड़ा गया। डॉक्टर जिसे भगवान का रूप माना जाता है, जो हम सब को दूसरा जीवन देता है। ईश्वर ने तो आपको जन्म दिया, डॉक्टर आपको बचाता है। समाज इतना गिर गया, समाज में इतनी गिरावट आ गई है कि हम डॉक्टर को भी नहीं छोड़ रहे। तो हम कैसे कह सकते हैं कि हमको नैतिक अधिकार है स्वतंत्रता सेलिब्रेट करने का? अभी कुछ दिन पहले ही, या आप ये समझ लीजिए कि जब न्यूज़पेपर पढ़िए, किसी भी दिन का अखबार आप उठा लीजिए, टीवी चैनल्स को देखिए, न्यूज़ सुनिए, शायद ही कोई दिन ऐसा जाता हो जब कोई रेप की न्यूज़ जो है वो फ्लैश ना हो रही हो। छोटी छोटी बच्चियों के साथ, 1 साल, 2 साल, 3 साल। मतलब इस समाज में, भारतीय समाज में, इस देश में कोई ऐसी जगह है, कोई ऐसा स्थान है जहां महिलाएं सुरक्षित हैं, हमारी बेटियां सुरक्षित हैं, हमारी बहनें सुरक्षित हैं? चाहे वो स्कूल हो, अस्पताल है, सड़क है, मार्केट है, घर है।
कोई भी एक ऐसी जगह आप बताइए जहां हम कह दें कि नहीं, हाँ, हमारी बेटियां, हमारी बहनें इस जगह सुरक्षित हैं और राज्य जो है वो उन्हें न्याय दे रहा। आज भी हम कहते हैं रेप केस के बाद सबको न्याय मिलेगा। क्या न्याय मिलेगा? किसको न्याय मिलेगा? जिसके साथ वो घटना घटी है क्या न्याय मिलेगा? जिसने वो काम किया हमने उसको सजा दे दी, फांसी की सजा चढ़ा दी, बस यही ये न्याय है। न्याय का मतलब है हम एक ऐसा समाज स्टैब्लिश करें, एक ऐसा समाज बनाएं जहां पर ऐसी घटनाएं घटे ना। लगातार मैं देख रहा हूं, आप भी देख रहे होंगे, नोटिस कर रहे होंगे, लगातार ऐसे केसेस का ग्राफ बढ़ता चला जा रहा। कानून का कोई डर नहीं, कानून का कोई डर नहीं, बेखौफ। निर्भया कांड जब हुआ था दिल्ली में, I am sure कि आपको याद होगा, उसके बाद जिस तरीके से प्रोटेस्ट हुआ, एक हंगामा मचा, सरकार बाध्य हुई, गवर्नमेंट ने लॉज में चेंज किया, तो एक उम्मीद जगी थी कि हाँ अब इसके बाद इन घटनाओं में, ऐसी घटनाओं में गिरावट आएगी। बट हुआ उसके अपोजिट, हुआ उसके अपोजिट। लगातार ऐसे केसेस में जो है वो बढ़ोतरी देखने को मिल रही। अब क्वेश्चन ये उठता है ऐसा क्यों है, वाई, क्या कारण है इसके पीछे कि हमारे देश में लगातार केस के जो रेप के जो केसेस हैं वो बढ़ते चले जा रहे हैं। कौन जिम्मेदार है इसके पीछे? राज्य जिम्मेदार है, समाज जिम्मेदार है, या वो व्यक्ति जिम्मेदार है जिसने ये किया, या हम सब जिम्मेदार हैं? ये बड़ा गंभीर विषय है। कोई एक व्यक्ति नहीं, कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी है ये, कलेक्टिव। और कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी सबकी है, स्टेट की भी है, क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम की भी है, समाज की भी है, सोसाइटी की भी है। अभी 10 दिन पहले ही टीवी चैनल्स पर छाया हुआ था अयोध्या रेप केस, जहां एक माइनर लड़की के साथ, बच्ची के साथ ऐसा घटना हुई। भगवान राम के जन्म स्थान, मतलब ऐसे पवित्र स्थान, ऐसे पवित्र जगह पर इस तरीके की न्यूज निकल के आई। अभी वो चीज पूरी हुई नहीं थी कि तब तक Kolkata वाला केस सामने आ गया। तो इसको सोचना है इस विषय पर कि ये क्या है, क्यों है, क्या कारण है इसके पीछे कि लगातार इस तरीके की घटनाएं जो हैं वो बढ़ती चली जा रही। कहां से शुरुआत की जाए, किसको रिफॉर्म किया जाए, किसको सही किया जाए। ये अयोध्या वाला केस जो हुआ था वो है। क्लियर?
उसी में सरकार ने कह दिया सबको न्याय मिलेगा। न्याय दिलाने की बात होती है, न्याय मिलेगा। न्याय क्या, कैसे न्याय मिलेगा, क्यों ये घटनाएं होती हैं? कई लोग जिम्मेदार हैं, कई चीजें जिम्मेदार हैं। कानून जरूरी है, टफ लॉ होना चाहिए, कानून का डर होना चाहिए, रूल ऑफ लॉ होना चाहिए, कानून अपना काम करे, पुलिस को अपना काम ईमानदारी से करना चाहिए, इन्वेस्टिगेशन क्विक होना चाहिए, फास्ट होनी चाहिए, एविडेंसेस जल्द से जल्द कलेक्ट होने चाहिए, चार्जशीट जल्द से जल्द फाइल होनी चाहिए। हम क्यों नहीं रेप केसेस को फास्ट ट्रैक कोर्ट में चलाते हैं? जब पब्लिक का प्रेशर होता है तब केसेस जो है वो फास्ट ट्रैक कोर्ट में चलते हैं। पुलिस अपना काम ईमानदारी से कर दे तब जुडिशरी का रोल आता है। तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, ये बड़ी एक गंभीर बीमारी है जिसमें सालों लग जाते हैं, न्याय नहीं हो पाता। And justice delayed is justice denied. देर से मिला न्याय न्याय नहीं होता, अन्याय है। 7-7 साल, 8-8 साल हो गए, केस सॉल्व नहीं हो रहा है। क्या मैसेज जाएगा समाज में, क्या सोसाइटी में क्या इंपैक्ट पड़ेगा उसका? उसके बाद अगर ये सब चीजें तो हैं कि कानून ये काम करे, न्यायपालिका ये काम करे, समाज की भी बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, सोसाइटी की, ऐसा होल कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी है। Collective responsibility means ethical, moral, नैतिक, मॉरल टीचिंग की आवश्यकता है। समाज में सोशल रिफॉर्म की जरूरत है, हमें सिखाना पड़ेगा। इंग्लिश में कहावत है ना, चैरिटी बिगिंस एट होम, घर से ही सिखाना पड़ेगा how to respect female, महिलाओं को किस तरीके से हम ट्रीट करें, उनके साथ कैसा व्यवहार होना चाहिए। They are not an article, वो कोई वस्तु नहीं है, वो कोई कमोडिटी नहीं है। एक तरफ तो हम नारी शक्ति की पूजा करते हैं और दूसरी तरफ ये सारी घटनाएं घटती हैं। तो समाज अपनी जिम्मेदारी से पीछे नहीं भाग सकता, समाज को भी जिम्मेदारी उठानी पड़ेगी, हमें भी समाज में परिवर्तन लाना पड़ेगा, ऐसी शिक्षा देनी पड़ेगी, एजुकेशन, हमें शिक्षा देनी पड़ेगी। हमको स्कूल डेज से ही ऐसे बीज डालने पड़ेंगे जहां से इस तरीके की जो एटीट्यूड है वो चेंज हो और सोसाइटी में इस तरीके के अपराधों को हम कम कर। सिर्फ कानून से काम नहीं चलेगा, कानून तो है पनिश करे, लेकिन क्विक पनिशमेंट होना चाहिए, क्विक जस्टिस होना चाहिए। सोसाइटी में रिफॉर्म बहुत आवश्यक है, बहुत जरूरी है। स्कूल, घर, पूरा एजुकेशन सिस्टम ऐसा होना चाहिए। बच्चों को हम बताएं, उनको सिखाएं, लड़कों को हमें सिखाना पड़ेगा किस तरीके से काम है, कैसे आपको ट्रीट करना चाहिए, सोसाइटी में आपको कैसे बिहेव करना चाहिए। उसके बाद मुझे लगता है जो सोशल मीडिया है ये बड़ा एक इंपॉर्टेंट आजकल रोल प्ले कर रहा है, ये विलन है जो सोशल मीडिया है। अलग अलग प्लेटफॉर्म्स पे अलग अलग साइट्स अवेलेबल है, इजीली पॉर्न साइट्स अवेलेबल है, आप इजीली पॉर्न साइट एक्सेस कर सकते हैं। ये जो Kolkata में घटना घटी है उसमें भी पुलिस की इन्वेस्टिगेशन यही कहती है कि ये इंसिडेंट से पहले, रेप से पहले उसने शराब पिया और शराब पीने के बाद उसने कुछ ऐसे वीडियोस देखे। इजीली अवेलेबल है, गवर्नमेंट को ऐसे वीडियोस पर, ऐसे साइट्स पर बैन लगाना चाहिए। ऐसी पिक्चरें, नेकेड फिल्में, नंगी तस्वीरें सोशल साइट पे नहीं होनी चाहिए। जो सोशल साइट्स हैं फॉर एग्जांपल जैसे इंस्टाग्राम एंड ऑल, खुला है एकदम, इजीली अवेलेबल हर चीज। क्या हम सिखा रहे हैं बच्चों को, क्या परोस रहे हैं बच्चों को हम, क्या दिखा रहे हैं हम बच्चों को, कैसा सोसाइटी, कैसा समाज हम बना रहे हैं। फिल्में, सिनेमा, बॉलीवुड, जिस तरीके से बॉलीवुड में प्रेजेंट किया जाता है उसमें चेंज की आवश्यकता है। फिल्में समाज का आईना होती हैं, ऐसी फिल्में होनी चाहिए जो समाज में पैट्रियोटिज्म, मॉरल टीचिंग वगैरह प्रमोट करे, ना कि इस तरीके की घटनाएं। तब मुझे उम्मीद है कि इन सारी घटनाओं पर जो है वो ब्रेक, मतलब जीरो तो नहीं होगा लेकिन हाँ थोड़ा कम हो सकता है। तो हमें कलेक्टिवली हर चीज पे काम करना पड़ेगा, कानून पर, न्यायपालिका पर और इन सारी चीजों पर, चाहे वो सोशल मीडिया है, चाहे वो बॉलीवुड हो, चाहे वो ओटीटी प्लेटफॉर्म्स हो। कोविड के टाइम पे ओटीटी प्लेटफॉर्म आया, देखिए जो चीजें छुपी भी हुई थी वो भी ओपन हो गई। छोटे छोटे बच्चे आजकल जो है इजीली एक्सेस कर लेते हैं ये सारी चीजें। क्या सीख रहे हैं, क्या सीख रहे हैं हम, उन्हें क्या सिखा रहे हैं? यही सारी चीजें हैं। इसी वजह से ये सारी घटनाएं जो हैं वो समाज में घटती हैं और हमें शर्मिंदा होना पड़ता है। दुनिया भर में भारत की पहचान हम क्या बना रहे हैं? विश्व की 5वीं सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। और समाज में, दुनिया में आप भारत की क्या पहचान है? आदमी कहेगा आप कहाँ से हैं? अच्छा, वही देश जिसकी पहचान रेप कंट्री के फॉर्म में है। तो ये एक बहुत गंभीर विषय है। इस आजादी के पावन पर्व पर हम सबको इस बात का प्रण लेना चाहिए और हम सबको इस बात पे सोचना चाहिए कि हम कैसा राष्ट्र आगे बनाना चाहते हैं। ये 5वीं सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था, तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था, ये सब फिगर्स हैं, सब न्यूमेरिकल हैं, वैल्यूज हैं। इनसे क्या है? सोसाइटी हमारी एथिकल होनी चाहिए, मॉरल होनी चाहिए, तब हम एक सशक्त, एक एम्पावर्ड राष्ट्र, एक सभ्य समाज का निर्माण करेंगे, जैसा हमारे फ्रीडम फाइटर्स ने देखा था।
जैसा उन्होंने सपना देखा था कि हमें कैसा समाज, कैसा देश बनाना है आज़ादी के बाद। तब हम असली मायने में कहेंगे कि भारत आज़ाद। जब हमारे देश की महिलाएं, आधी जनसंख्या स्वतंत्र रूप से जो है वो अपनी आज़ादी जो है वो एंजॉय कर सके, उसको इस बात का डर ना हो कि हम यहाँ जाएंगे तो ये हो जाएगा, वहाँ जाएंगे तो वो हो जाएगा। मतलब अब तो अस्पतालों में भी female doctors जो हैं वो नाइट शिफ्ट लेने से डरेंगी, मने जो है उनको मना किया जाएगा। वैसे ही डॉक्टरों की कमी है हमारे देश में, और डॉक्टरों की कमी हो जाएगी। तो इस बात पे सोचिएगा जरूर कि किस तरीके से हमें आगे काम करना है। तो this is all from this lecture. जय हिंद।